नमस्कार मुत्रों, ये चैनल में आप सबी लोगों का स्वाकत हैं, हर्यों, जैशे कृष्णा आज मैं आप लोगों को बात बदाने जा रही हूँ, वो सुसाइटी आत्मात्या के संपन में है आत्मात्या करने के बात क्या पर इनाप होते हैं, आत्मात्या करने वाला वैक्ती, आत्मात्या फिरके चला जाता है इस दुनिया से, लेकिन बात में उसके साथ क्या क्या होता है, यही बातों पर आजा चर्चा करने वाले हैं लेकिन इससे पहले अगर आप लोग ने मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले से सब्सक्राइब कर दीजिए लाइक कर दीजिए ताकि मेरा मनुपली में भी बढ़ता रहे और मैं इस तरह की और भी जब जब ज़दा स्पीरिच और नॉलेज और दूसरी बाते आप लोग उतके शेयर कर सको तो चले मित्रो अब मैं आपको बताती हूं देखें हाले में जो सुषान सीन राजपुत का जो केस है वो एक मिस्ट्री बना हुआ है एक मुडर मिस्ट्री बना हुआ है एक सुसाइड मिस्ट्री बना हुआ है अब यह मुडर है यह सुसाइड है यह कोई भी ठीक तरह से नहीं पता पार है लेकिन सुषान सीन राजप कि इस सम्मन में बहुत से वीडियो जारी हो रहे हैं यूट्यूब पर नए नए वीडियो बनाए जारे हैं सुशांसी राजपुत को लेकर हर एक फैक्तिव वकील बन गया है जर्ज बन गया है प्रिस वाला बन गया है और जितनी अपनी भावनाई प्रिकट कर आए इस सम्मन को तरह है कि ये वह हुआ है उनको पहले मारतिया गया उनको बाद में मारा गया एंबिलेंस बदल दी गई ऐसा हुआ CHARGE ₹ ए से धूफ हमकं कि उनने आहिसे डिक़्ियों कि अश्म बर लेकिन इन दोनों ही बातों में एक आहम बात ये है कि सुशांसीन राजपूर की जो द वो अकाल मृत्यू है, यानि कि, सदें ले उनकी डर्थ हुई है, अकाल मृत्यू, अकाल मृत्यू मतलब कि, वैति जिसमें अपनी पूरी लाइफ नहीं जीता है, और बीच में ही उसकी डर्थ हजाती है, सुसाइट से, या किसी के दोरा मान दिया जाता है, या सदेंट हो जा अब यहाँ भी बहुत से लोग इस संब्द में नएने वीडियो जारी करना है, कि सुशान सिंग राजपुत के आत्मा अपना बदा लेने लिए नया जन्म लेगी, अंकिता लोगंड के साथ आप रिवर्द देखना चाहसे हैं, सुशान सिंग राजपुत का वगेरा वगे akah यहां नहीं होती है, यहां मित्रो, यह सच है, आप अगर कोई आपको यह बर्गलाने की कुशिश कर라고 है, यहां गुमणरा करने की कुशिश कर रहा है, कि सुशान सिंग राजपुत की आत्मा ने जन्म ले रिया है, और वो अपना बदला लेने के लिए जल्द ही आ रही है या अगीता लोकंडे के साथ उसका पुनर जर्म होने वाला है या इस तरह की वगिरा वगिरा दुनिया मेरे की जो बाते हैं मैंको नारूं ये सारी बात जूट है क्योंकि अकाल मृत्यों वाला वैक्ती भटकता ही है और ये नहीं कह सकती कि उसका बटका हो कितने महीनों का कितने सालों का होगा जी हामित्रों ये सकते हैं 10, 5, 15, 20, 25, 40, 40, 40 साल तक के आत्माएं भटकती हैं प्रत्वी लोग से अकार्म रित्यों को प्राप्ट आत्मा हैं या एक्सिडेंटल क्रेस हो या सुसाइट वाला केस हो अब ऐसे किस्तिली में आपको क्या करना है माडर मिस्ट्री या सुसाइट केस इन सबसे निपटने के लिए अदालत भी है बहुत से सक्रिय लोग भी हैं जो इस संबन में कारवाही कर रहे हैं बहुत से प्रक्रियाएं चल रही हैं मगर आप मास्ता में अगर उनके फैन हैं और चाहते हैं कि उनका कुछ अच्छा हो तो सबसे बड़ी बात यह है मित्रों कि आपको उनके लिए प्रात्मा करनी होगी आपको उनके लिए जब करना होगा जी हां मित्रों आपको उनके लिए जब करना होगा उनके लिए प्राइपना करने होगी अपना जो जब है उसका जो पुन्य है वो उनको अर्जित करना पड़ेगा करना होगा तब ही उनकी आत्मा को शांती मिल पाएगी इतने सारे लोग जो उनके लिए जब करेंगे और अपना जो जब का पूर्न है और उनको और भी करेंगे तो निश्यत रूप से उनकी आत्मा को शांती मिलेगी और ज़्यादा उनको बटकना नहीं पड़ेगा और बहुत जल्दी नया शर्वी उनको मिल जाएगा यहां लोग यह कले लगाने में ही अपना समय वैदीत कर रहें, कुछ ल Boo Aisuky की कमाई हो रहे हैं, योट्यूब कर रहे हैं न spec veil वान, शुड़ और जो वहाँ है सिर्फ इसलिए कि कमाई हो सके यह क्या बात हुए एक पैसा कमाने के लिए आप लोग इस हथ तक गिर जाएंगे कि किसी की डैप को दुनिया बेर की मिस्टरी बना देंगे कहीँ भी कोई भी मनगरत कहानी मिना कर पीश कर देंगे आप लोग यह क्या बात हुई है अगर आप वास्ता माँ के फैन हैं उनकी प्रती आप सहानुपती जटाना चाहरे हैं तो आप उनके लिए प्राप्ता क्यों नहीं करते, आप उनके लिए जब क्यों नहीं करते, आप उनके लिए कोई पांट क्यों नहीं करवाते, कुछ ऐसे बड़े-बड़े धान में का आजन करवाईए, दान करवाईए, पोज कराईए, जितना हो सके आप यह सब करवाईए अब हर व्यक्ति का एक कार्मिक लेखा होता है मित्रों, लेकिन यदि व्यक्ति सुसाइड वाला है, तो यह सुसाइड वाला जो केस है, वह उसके कार्मिक लेखे में नहीं आता है, यह व्यक्ति का अपना एक नजरिया होता है, यह उसका अपना खुद का कर्म होता है, जिसके कारण की वो सुसाइड करता है कार्मिक लिखा जो भगवान के द्वारा बनाया जाता है जिसे हम किस्मत कहते हैं उसमें कदापी किसी के भी अत्मत्या की बात नहीं आती है इश्वर कार्मिक लेकी में सुसाइड लिखकर कभी नहीं भेशता है ये किसी भी वैक्तिका अपना स और उसके अनुसारी वो प्रकृति द्वारा दिये गए अपने इस शरीर का सत्यानाश करता है सुसाइट के रूप में अब अगर बोल कहा जाए कि नहीं मैं यह नहीं कहा रही हूं कि सुशान सीख राजपुत ने अत्मत्य की यह हो सकता है वो मैं डर भी हो उन्हें किसी ने मारा भी हो लेकिन मैं बता रही हूं कि चुकि उनकी अकान बत्ती हुई है तो उनकी आत्मा भटक ही रही है तो आपको उनकी आत्मा की शानती के लिए प्रातना करनी है जब करना है अपना जो पुन्य उससे प्राप्त हो उनको अरपीत करना है ना कि दुनिया भर की जूटी खबरे फैलानी है और जूटे वीडियोस बना कर पैशो के कमाई के लिए यूट्यूबर परोसना है ना ही विवर्स को गुम्राह करना है जी हाँ मित्रो आप उनके लिए प्राप्ना करेंगे उनके लिए जब करेंगे और इस जब से प्राप्पून ने को अटबिक करेंगे तो निशित रुप्सन की आत्मा को शान्ति मिलalar की मैं आपको बता दू कि आत्मात्या के बाद क्या होता है दरस मैं ये सब समझाने में असली बात तो भूली गए कि मैं आपको पहले क्या बताना चाहरे थी देखे अमित्रो वैक्ती बाहरी जगत से परिशान होता है और वो सोचता है कि चैन की नीद सो जाएगा आत्मात्या करके लेकिन आत्मात्या करने के बाद क्या होता है आत्मात्या करने के बाद उसकी नीदे और हराम हो जाती है जी हाँ, वो कभी चैन की नीद नहीं सो सकता है पहले वो पहाय जगत में जितना परिशान था जितना दुखी था आत्मात्या करके वो उससे जादा दुखी हो जाता है क्योंकि आत्मा को शहीर तुरंत नहीं मिलता है और बिना शहीर के आत्मा कुछ नहीं कर सकती उसे भूग लगती है, उसे प्यास लगती है, सारे अनुभा उसके एक जीवित व्यक्ति के जैसे ही होते हैं, लेकिन उसके पास खाने के लिए हाथ नहीं होते हैं, मुह नहीं होता है, अफली फीलिक्स वो दूसरों को बाट नहीं सकता है, जैसे ही कोई व्यक्ति एक्सपायर होता है उसके मृतिय होती है तो व्यक्ती का शरीर Ratin ho जाता है पंची तत्व मैलीन हो जाता है इसका द्वायस करकर दिया जाता है लेकिन उसकी आत्मा है वो उसरी घर में रहती है वही रहती है क्यार की इक्षाये अभी समाप्त नहीं हुई रहती है, उसका जुडाव उस जगह से रहता है, तो जो घरवाले उसको मिस करते हैं, उसके लिए रोते हैं, वो उनको देखता है, मतलब आत्मा उनको देखती है, उसे क्या दी कि आप मत रोये, मैं हूँ, मैं हूँ, पास में हूँ, लेकिन हम उसको देख नहीं स और निश्यत रुप से योगी, तपस्वी या जो बड़े-बड़े उच्चिकुटी के सादक हैं, आत्मा की शांती भी वही प्रदान करवा सकते हैं, उस आत्मा को तरप्ती भी वही देरवा सकते हैं, जी हा मित्रू, कोई अचानक यदि मृत्त हो जाता है, किसी के अचानक is grow my way, भी धुरे उर्ठेशता हैं, तो वो हमें पूरा देखता है, हर एक बात हमारी जानता है, कि फला फला हमारे लिए रो रहा है, ज्यूटी कारवाएं कर रहा है इसने ऐसा किया है उसने वैसा किया है और वो समय समय पर आपको बताता है आपके असपास भी रहता है लेकिन आप उसे नहीं देख पाते हैं क्योंकि उसके पास दे नहीं होती है और वो इतना पस्ताता है बहुत पस्ताता है तो उसका जो जीवर पहले नर्ग था जिसके कारण उसने आत्मात्या करी थी उससे जादा नर्ग किया जीवर उसका आत्मात्या करने के बाद हो जाता है ग्रंथों में लिखा है कि प्रक्रती ने ये जो शरीर दिया है और इस शरीर का कोई अपमान करता है और आत्मकात करके इसको समाप्त कर देता है तो वो वैक्ती इतना बड़ा पापी हो जाता है कि मृत्यू के उपरांद उसके शव को भी किसी को हाथ नहीं लगाना चाहिए वन्ना वो भी पंप का भागिदारी हो जाएगा तो मृत्यू के उपरांद उसके शव को किसी चंडाल से घसिटवा घसिटवा करके उसका दासमस्कार करा देना चाहिए उसको छूना तक नहीं चाहिए इतना बड़ा महापातक बताया गया है आत्माहत्या को और अब आप सोचे कि लोग बहाई ये जगत से रिष्टा तोरने के लिए परिशान होकर आत्माहत्या का सहाना लेते हैं और आत्माहत्या करने के बाद उनको तुरंत दे मिलने वाली नहीं रहती इस बाद की कुई गैरंटी नहीं होती है पांस साठ, दस साल, पंदरा साल, वीश साल, चारिस साल, पचेस साल, साथ, साथ साल तक आत्माह teen भanक्ती हैं और बड़े-बड़े योगियों तपस्यों से वो प्रातना करती हैं, उनके सामने गिर-गिर आती हैं, कि वो उनके घरवालों से कहें, कि वो उन्हें मत करें, उनके लिए कुछ करें, जी हा मित्रों, ये सकते हैं, तो इसलिए यदि कोई आप उसे कहता है, सुशांसी उनके साथ उनका रिपर्द होगा, उनका दोबारा जन्म होगा, वो उससे बतला लेंगी, ये होगा, तो इनकी बातों में बिलकुल मता हीए, सच बात ये है, कि तुरंत इनके से भी अकार मृत्य प्रापतात्मा को दे नहीं मिलती है, और यदि उन्हें आप दे देना चाह जो चेतना का इस्तर था, वो कौन सा था, कौन से तल पर उनकी उर्जा थी, जहां पर उनकी मृत्य होई, इस ही हिसाब से उनका अगला जन्म निर्धारित होता है, अब यहाँ देखिए एक सीधी सी बात है, यदि कोई आत्म हत्या करता है, तो क्यों करता है, दुनिया से उ उदास होके, दुखी होके, परिशान होके अत्मत्या कर रहा है, अब वो दुखी परिशान क्यों है, इतना दीन ही क्यों बन गया है, क्योंकि अभी वो निचले तल पर है, उसका उर्चा का जो इस्तर है, वो उपर नहीं गया है, एकदम निमन तल पर है, निचले इस्तर प वो दुखी होता है, परिशान भी होता है, उसमें कामभाव भी रहता है, क्रोध भी रहता है, जैसे जैसे उसकी उर्चा का इस तर उपर होता जाता है, वैसे वैसे उसकी ये जो बातें ये क्रोध, कामवासना, दुखी, सुखी होना, ये सब धीरे-धीरे कम होते जाता है, श कि उनकी इस तरह सम्रत्य हुए है और इतने वह दुखी पाए गए हैं तो यह सारी चीजें दर्शाती हैं उनका इलाज भी चल रहा था मतलब मांसिक रूप से भी उनको डॉक्टर की ज़रती ज्यादा नहीं तो थोड़ा पहर डॉक्टर के पास तो वह गए ही थे मतलब कहीं अगय के न गए मांसिक रूप से भी वह विजलिद्ध से इसंसे यह सिद्ध होता है कि वह निचले इसतर पर ही थे मुट्धिमांथ से लेकिन उनके पश् वीविविएक नहीं था मित्रोर्म का अ को अगर वीविविविक होता तो वह आतमात्या कर ही नहीं सकते हैं सांसारी जगत की ही पुद्धी थी न, उनके पास, विवेड नहीं था, तो उनकी उरजा का जो इस्तर था, वो निचला इस्तर था, तो इसी लिए निचला इस्तर परी उनकी मृत्यों या जो जिल्टावने भी मारा है, या वो खुथ मरे हैं, परतु ऐसी स्तिती में मरे हैं, यह जो परिस्तितियां हैं उनका जो मनोबल है इन सब को देखके यही कहा जा सकता है कि उनकी उर्जा का जो इस तर था वो निम्रत था तो इसलिए अभी उनका अगला जन्व नहीं हुआ है और अगर आप चाहते हैं कि उनका अगला जन्व हो उनका शरीर मिले वो बटके नहीं तो आप उनके लिए प्रात्नाई कीजिए जब कीजिए दानपुन कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा आप जितने भी बड़े से बड़े फैन हैं जो भी हैं उनके लिए चाहते हैं कि उन कि मृत्यू और लोग चाह रहे हैं कि क्या चीज है पता चले सुसाइड है मडर है जो भी है तो इसके लिए जाच हो ही रही है बड़े-बड़े लोग काम कर ही रहे हैं लेकिन आप यह दिन के लिए कुछ नहीं कर पा रहे हैं आपका यह काम है कि दुनिया भर की बातों में ना आएए जूटे वीडियोस नहीं बनाएए और उनके लिए प्रात्ना कीजी साथ ही मेरा यह संदेश उन लोगों से भी है जो लोग आत्मात्या करने की सोचते हैं जो यह जाते हैं कि आत्मत्या करने से उनकी सारी प्राप्लम सौल्व हो जाएगी तो वो बिल्कुल गलत सोच रहे हैं मेरा यह वीडियो देखकर वो जान ले कि आत्मत्या करने के बाद वो और भारी मुसीवत में पढ़ने वाल है तो इस तरह के नकारात्मत विचारों को वो त्यार दे प्रक्रति द्वारा दिये गए शरीर का यदि आप अपमान करते हैं आत्मगात करके उसे नस्व करने की कोशिश करते हैं तो आपको भारी नुकसार उठाना पड़ता है यानि कि आपको तो शरीर ही नहीं मिलेगा अभी आपके पास शरीर है लेकि जब आप आत्मत्या करेंगे तो आपके पास देह नहीं रहेगी और पताने कितने वर्षों तक किये आपको देह नहीं मिलेगी तो मित्रों ये तो थी मेरी जानकरी आत्मात्या के बात के परिणाओं और सुशान सिंग राजपुत के लिए दुआओं का संदेश, प्रात्ना का संदेश, जब का संदेश, इसी के साथ मैं आप लोगों से विदा लेती हूँ, आशा मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा, हरियों इस अजयां और समय आपको आपको होगा है